नमस्कार दोस्तों, tricky guru amitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आया हूं यूपीएसआई ऑनलाइन परीक्षा में पूछे गए वेन आरेख से सभी प्रश्नों को, जो कि तेईस हैं, उन सभी प्रश्नों को आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं ताकि आपको पैटर्न पता चल जाए कि वेन आरेख से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और कुछ प्रश्न तो ऐसे भी होते हैं कि जो रिपीट कर दिए जाते हैं आपकी अगली परीक्षाओं में। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि कोई प्रश्न अगर आपको रिपीट होता है तो आपको समय बचाने का मौका मिल जाए और कम समय में आप आसानी से प्रश्न को जल्दी से जल्दी और सही सॉल्व करने में सक्षम हो जाए। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए, इसमें पहला प्रश्न है वेन आरेख का, पुस्तकालय, किताबें और पन्ने, इसको सही वेन आरेख कौन सा है जो दर्शाता है? पुस्तकालय, किताब और पन्ने। देखिए, इस वीडियो को देखने का सबसे अच्छा तरीका, क्योंकि मैं ज़्यादा देर तक रुकूंगा नहीं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और प्रश्न ज़्यादा है, तेईस है, तो मैं जो ही प्रश्न दिखाऊं आप वीडियो को रोक दिया करिए, उसके बाद खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए, उसके बाद वीडियो को फिर से ऑन करिए और आगे उत्तर देखिए, ताकि आपका, आप अपना <clears throat> अपना भी एग्जाम ले सके कि आपको कौन सा प्रश्न सही आ रहा था, कौन सा प्रश्न गलत आ रहा था। तो देखिए, इसमें सबसे सही जवाब है पुस्तकालय, किताब, पन्ने का ए। सबसे भीतर क्या होगा? तो सबसे छोटा पन्ना, उसके पन्नों से बड़ा किताब और किताब से बड़ा पुस्तकालय, या उल्टा भी कह सकते हैं, पुस्तकालय में किताब और किताब में होते हैं पन्ने। तो इसमें सबसे सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर ए है। तो अगला प्रश्न है, आप अब वीडियो को यहीं पर रोक दीजिए और स्वयं से उत्तर देने का प्रयास करिए। नाभिक, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो इसमें सही जवाब क्या होगा? वीडियो को अब जब आप ऑन करेंगे तो इसका उत्तर आपको मिलेगा। तो इसमें उत्तर है ए। इसमें नाभिक जो सबसे बाहर है और नाभिक के भीतर क्या होते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो हमारा आंसर ऐसा ही हो जाएगा। आप उत्तर भी देखते रहिएगा। अगला प्रश्न है, आप वीडियो को रोक दीजिए। कौन सा आपस में संबंधों को सही दर्शाता है? राजधानी, टोक्यो, न्यूयॉर्क। तो कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिसमें समान अध्ययन जीके की जानकारी चाहिए होती है। तो इसमें खास तौर से भूगोल की जानकारी आपको पता होना चाहिए कि किस राज, किस देश की कौन सी राजधानी है और कहाँ पर है, क्या है। तो ये सब जानकारी आपको रीजनिंग में भी काम आ जाती है। तो इसमें सही जवाब हो जाएगा। देखिए, इसमें मैं बताता हूँ, टोक्यो जो है जापान की राजधानी है। तो सारी की सारी राजधानी, सभी, सभी का सभी टोक्यो क्या है? राजधानी है। सभी टोक्यो को हम कहेंगे कि राजधानी है, यानी हमारा आंसर है डी। सभी टोक्यो यानी सबसे भीतर ये टोक्यो इसमें होगा और बाहर वाले वृत्त में राजधानी, यानी सभी टोक्यो को हम राजधानी कहेंगे, लेकिन न्यूयॉर्क को न तो राजधानी कह सकते हैं और न ही टोक्यो कह सकते हैं। तो इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प निम्नांकित वेन आरेख के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो वीडियो रोक के आप उत्तर दीजिए।
अब मैं उत्तर बता रहा हूं, तो इसमें कुएं वाला चित्र बना है, तो इसमें सही जवाब हो जाएगा। आपको तो लग सकता है इसमें कि सी सही है, लेकिन सबसे उपयुक्त उत्तर है डी, क्योंकि ऐसा प्रश्न बहुतर आपने देखा होगा, बहुत ज़्यादातर, कि सबसे भीतर लखनऊ, लखनऊ क्या है उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश कहाँ है तो भारत में, या उल्टा भी बोल सकते हैं भारत के भीतर उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश के भीतर लखनऊ। तो सबसे उपयुक्त और आसान उत्तर हो गया डी। अगला प्रश्न, पक्षी, मछली और मुर्गी के बीच, मुर्गी के बीच में सही संबंध को दर्शाना है। तो आप समझ सकते हैं कि मुर्गी किसके अंतर्गत आएगी, तो सभी मुर्गियां क्या होती हैं, तो सभी मुर्गियां होती हैं पंछी, यानी कि ये भीतर जो है वो मुर्गी है, और सभी मुर्गियां क्या होती हैं तो पक्षी कहलाती हैं, और बाहर है ये मछली जो न तो पक्षी है और न ही मुर्गी है, यानी हमारा आंसर हो जाता है ए। कभी-कभी लोग सही उत्तर टिक कर ले जाते हैं लेकिन उसे बताते हैं गलत, यानी वो गलती से सही उत्तर को भी टिक कर देते हैं। खेल फुटबॉल छिपकली, तो सभी फुटबॉल जितना है वो सब का सब एक क्या है, खेल है, लेकिन छिपकली इससे अलग है, तो ऐसा कौन सा चित्र है, ए है, यानी ये भीतर जो है वो फुटबॉल, सभी फुटबॉल को हम कहेंगे खेल है एक, और छिपकली ये एक अलग है, यानी आंसर होना चाहिए ए। अगला प्रश्न है, अब इसमें उल्टा प्रश्न पूछ रहा है, चित्र दे दिया है और पूछ रहा है कि इस चित्र के लिए कौन सा कथन, कौन सा विकल्प सही होगा, यानी कि ऐसा तीन वृत्त अलग अलग है, यानी कि किसी का किसी से कोई संबंध ना हो, ऐसा कौन सा विकल्प है। तो आप विकल्प जब देखेंगे तो पता चल जाएगा कि इसमें यही सबसे उपयुक्त है, क्योंकि अंग्रेजी एक अलग भाषा है, तमिल एक अलग भाषा है, हिंदी एक अलग भाषा है, तो तीनों ही अलग अलग हैं, तीनों का आपस में कोई संबंध नहीं है। अब कलम, पेंसिल, कागज, वीडियो को रोक के आप उत्तर देने का प्रयास करिए। कलम, पेंसिल और कागज का कौन सा उपयुक्त उत्तर होगा? दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक उपयुक्त उत्तर खोजना होता है। हो सकता है कि उससे भी अच्छा कोई चित्र बनाया जा सके, वेन आरेख बनाया जा सकते लेकिन सके, लेकिन जो विकल्प में दिया है उसी में आप अपने मन से विद्वान मत बनिए कि इससे भी एक ये अच्छा विकल्प होता है, इसमें कोई विकल्प सही नहीं, ऐसा आप मत खोजा करिए, बल्कि दिए गए विकल्पों में ही सर्वाधिक जो सही प्रतीत हो उसी उत्तर को टिक करिए। तो कलम, पेंसिल, कागज, न तो किसी कलम को पेंसिल कह सकते हैं, न किसी पेंसिल को कागज और कलम कह सकते हैं, इसलिए हमें लगता है कि इसका आंसर ए होना चाहिए और ए सही जवाब है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वेन आरेख निम्नलिखित समूहों के बीच सही संबंध को दर्शाता है? वीडियो को रोक दीजिए उत्तर बताने के लिए आप। फूल, गुलाब और कमल। देखिए ये प्रश्न बार बार इसी तरीके से रिपीट करता है, उसमें से एक आध शब्द बदल जाते हैं। तो फूल, गुलाब, कमल, तो सभी फूल सभी फूल क्या है, सभी गुलाब क्या है, फूल है, और सभी कमल भी क्या है, तो फूल है। तो इसमें आंसर हो जाएगा ये, इसमें एक है कमल और एक है गुलाब। अब इनमें से कोई भी कल, कमल और कोई भी गुलाब हो सकता है, इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि कौन कमल का वृत्त है कौन गुलाब का वृत्त है, लेकिन ये सारे के सारे क्या है, फूल के अंतर्गत ही हैं। और ये भी कह सकते हैं कोई गुलाब को कमल नहीं बोलेंगे, कोई कमल को गुलाब नहीं बोलेंगे, इसलिए अलग अलग भी हैं, दूर दूर भी हैं, तो इसलिए हमारा आंसर हो जाता है ए। अगला प्रश्न देखिए, वीडियो को रोकिए, उत्तर बताइए। पिता, माता और कवयित्री। पिता, माता और कवयित्री। तो कवयित्री आप जानते हैं कि कवि का स्त्रीलिंग है कवयित्री। ये प्रश्न हिंदी में भी बार बार पूछा जाता है कि कवयित्री सही कैसे लिखा जाएगा, तो इसी तरह से सही लिखा जाता है कवयित्री। तो इसमें सही जवाब क्या होगा? तो देखिए, माता, कुछ माता कवित्री हो सकती है और कुछ कवित्री माता हो सकती है, लेकिन पिता को न तो माता कहा जा सकता है न कवित्री कहा जा सकता है। तो इसके लिए बी सही होगा। इसमें एक में होगा माता और एक में होगा कवित्री, यानी कुछ कवित्री माता है, कुछ माता कवित्री हो सकती हैं, लेकिन कोई भी पिता न तो कवित्री हो सकता है न ही माता हो सकता है। तो आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, फूल पंखुड़ी परागकोश। वीडियो रोकिए, उत्तर बताइए। फूल पंखुड़ी परागकोश। तो ऐसे प्रश्नों के लिए हमें फिर सामान्य अध्ययन की जरूरत पड़ी। इसमें खास तौर से विज्ञान की जानकारी चाहिए, वनस्पति विज्ञान की जानकारी के अंतर्गत ये है प्रश्न। तो सबसे पहले होता है फूल, फूल के भीतर पंखुड़ी और पंखुड़ी के भीतर होता है परागकोश। तो हमारा आंसर डी इसमें से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न का उत्तर दीजिए, पशु घोड़ा घोड़ी। पशु घोड़ा घोड़ी, पशु है, घोड़ा है, घोड़ी है। तो कोई भी घोड़ा को घोड़ी नहीं बोल सकते, कोई भी घोड़ी को घोड़ा नहीं बोल सकते, लेकिन दोनों तो हैं पशु ही। तो एक प्लेट में दो रसगुल्ला वाला चित्र सही हो जाएगा। देखिए ये सब मैं यहाँ पे विधिवत नहीं बता रहा हूँ, लेकिन इसमें ऐसा कोई प्रश्न है जिसको आप आसानी से उत्तर टिक कर न कर ले जाए। जब मैं इसका विधिवत वीडियो बता बनाता हूँ व्हाइट बोर्ड पे, तो इसके लिए मैंने कई ट्रिक बनाए हैं जिसके माध्यम से आप आसानी से इन प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। कई वीडियो मैंने पहले से बना रखा है, आप चाहें तो उसे सर्च करके देख लीजिएगा। इसमें मैंने कई ट्रिक बनाया है, जलेबी मिर्ची ट्रिक, एक प्लेट में दो रसगुल्ला, इस तरह से करके बहुत ट्रिक मैंने बताया, वन टू थ्री भी दी। देखिए अगला प्रश्न का उत्तर दीजिए, गूगल, फेसबुक और यूट्यूब। बहुत खोज कर और अच्छे अच्छे प्रश्न मैं आपके लिए लाता हूँ। ये इतने जितने प्रश्न सब के सब यूपीएसआई की परीक्षा में, ऑनलाइन परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, लेकिन मैंने कई किताबों में अध्ययन किया, इस प्रश्न का उत्तर हर जगह दो मिला है। एक किताब ऐसी है जिसमें इसका उत्तर ये दे रहा था, इसमें ये लिख रहा था कि भीतर है यूट्यूब जिस पर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, और उसके बाहर बनाया गया था फेसबुक, और यूट्यूब, बाहर फेसबुक, और इसको बनाया गया था गूगल, यानी कि गूगल एक सर्च इंजन है और फेसबुक के अंतर्गत फेसबुक और यूट्यूब दोनों ही एक सोशल साइट है। तो ये बिल्कुल गलत जवाब उस किताब में दिया गया था, मैं उस किताब का नाम नहीं लूँगा। फिर एक इसका लेकिन सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब होगा बी। क्यों? क्योंकि देखिए गूगल एक सर्च इंजन है, अलग है, फेसबुक सोशल साइट है, अलग है। किसी फेसबुक को यूट्यूब नहीं बोल सकते, किसी भी यूट्यूब को फेसबुक नहीं बोल सकते, सभी अलग अलग है। इसको अगर मैं किसी उदाहरण से समझाऊं तो एक है बिल्ली, देखिए समझाता हूँ, थोड़ा समझा देता हूँ। एक है बिल्ली और एक है कुत्ता और एक है आदमी। तो देखिए आदमी अलग है, कुत्ता अलग है, बिल्ली अलग है। तो आदमी अलग है तो सब लोग जान रहे हैं, ठीक है, आदमी अलग है, जैसे गूगल अलग है सब लोग जान रहे हैं, अलग है, सर्च इंजन है। लेकिन ये कुत्ता बिल्ली को क्या एक के भीतर एक ही बना सकते कि सभी कुत्ता बिल्ली या सभी बिल्ली कुत्ता है? नहीं बना सकते, क्योंकि कुत्ता बिल्ली आदमी से अलग है लेकिन ये आपस में भी अलग है। चलिए खैर अगला प्रश्न देखते हैं। कांस्य रजत मिश्र धातु, वीडियो रोकिए, उत्तर बताइए। कांस्य रजत और मिश्र धातु, इसमें भी विज्ञान की जानकारी चाहिए। आप हर तरह से जब जानकारी रहेगी तभी भी आप रीजनिंग को लगा सकते हैं। कुछ प्रश्नों में जी जी के जी एस की जानकारी भी चाहिए होती है। तो इसमें सही जवाब है ए, सबसे भीतर जो है वो हो जाएगा कांस्य, सबसे भीतर हो जाएगा कांस्य और बाहर हो जाएगा मिश्र धातु, क्योंकि सभी कांसा जो होता है वो उसे हम मिश्र धातु ही कहते हैं। कांसा किससे किससे मिलकर बनता है? तो तांबा और टीन से, इसलिए इसे मिश्र धातु कहते हैं। यानी कि सभी कांसा मिश्र धातु है। अगर उल्टा पड़े बाहर से भीतर की तरफ तो मिश्र धातु तो कई है, उनमें ये कुछ क्या है, कांसा है, और ये जो रजत है यानी चांदी है ये धातु है, मिश्र धातु नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ये। अगला प्रश्न है आयरलैंड, डबलिन, यून, यूनान, इसमें भी भूगोल की जानकारी चाहिए। केवल ये रीजनिंग कहा नहीं जा सकता है, कहने को तो रीजनिंग है लेकिन ये है जीएस। तो आयरलैंड की राजधानी का नाम है डबलिन। तो जो राजधानी होता है ये एक कॉमन सेंस बना लीजिए, जैसे भारत बड़ा है, भारत के भीतर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के भीतर लखनऊ छोटा है, यानी कि बाहर से भीतर की तरफ। उसी तरह से इसमें भी आयरलैंड बड़ा है और डबलिन उसकी राजधानी तो भीतर रहेगी, लेकिन यूनान एक अलग देश है तो अलग बनेगा। तो ऐसा किस विकल्प में है? तो विकल्प सी में है।
अगला प्रश्न है, मांसभक्षी शेर खरगोश। वीडियो को रोक के उत्तर दीजिए। मांसभक्षी शेर खरगोश, तो सभी शेर जितने होते हैं सबके सब मांसभक्षी होते हैं, तो ऐसे चित्र बन गया। लेकिन खरगोश मांसभक्षी भी नहीं होता है और न ही इसे शेर कहा जा सकता है, तो ये इससे दूर रहेगा। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा डी। भीतर वाले में शेर, सभी शेर मांसभक्षी होते हैं। अगर इसको उल्टा पड़े तो दुनिया में जितने मांसभक्षी हैं उसका कुछ भाग शेर है, क्योंकि चीता भी होता है, बाघ भी होता है, और भी कई जानवर होते हैं जो मांसभक्षी होते हैं। तो हर तरीके से आपका उत्तर तार्किक रूप से सही होना चाहिए, इसीलिए इसे तार्किक वेन आरेख कहा जाता है। अब ये प्रश्न है, इस प्रश्न का भी जवाब अलग-अलग किताबों में अलग-अलग मिला है। फर्नीचर, प्लास्टिक, लकड़ी, एक किताब में इसका उत्तर ए दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है फर्नीचर और इसमें लिखा हुआ है लकड़ी, यानी कि कुछ फर्नीचर लकड़ी का बना होता है, कुछ लकड़ी का फर्नीचर बना होता है और प्लास्टिक अलग है। लेकिन ये उत्तर गलत है, ये उत्तर नहीं होगा, इसका सही उत्तर होगा बी, यानी कि बीच में रहेगा फर्नीचर और दाएं बाएं। अब ऐसा जब भी जलेबी जैसा चित्र बने तो दाएं बाएं में कुछ भी लिख लीजिए, कोई अंतर नहीं पड़ेगा। बीच में क्या लिखेंगे इसी का अंतर पड़ता है। तो बीच में मैंने जब फर्नीचर लिख दिया तो अब दाएं बाएं कुछ भी लिख सकते हैं। एक तरफ हम लोग लिख दे रहे हैं लकड़ी, आप लड़की मत लिख दीजिएगा, और यहाँ पर लिख देते हैं हम प्लास्टिक। यानी कह सकते हैं फर्नीचर तो इतना बड़ा है, फर्नीचर का कुछ भाग प्लास्टिक से बनता है, प्लास्टिक की कुर्सियाँ बनती हैं, प्लास्टिक के टेबल बनते हैं, और फर्नीचर का कुछ भाग लकड़ी से बनता है। और ये जो बीच में जो खाली भाग रह गया है तो कह सकते हैं कुछ फर्नीचर लोहे के, तांबे के भी बन सकते हैं या बनते हैं लोहे के फर्नीचर। अगला प्रश्न देखेंगे, कवि, राजनेता, अभियंता। तो इसमें वन टू थ्री विधि से भी चेक कर सकते हैं। तो कवि, राजनेता और अभियंता, तो आप क्या सोच सकते हैं, अभियंता यानी इंजीनियर जो अगर है, जो व्यक्ति इंजीनियर है तो इंजीनियरों का, अगर सरकारी इंजीनियर है तो उस इंजीनियरों का कुछ गुट भी होता है, नेता उनमें भी होते हैं, तो उनका नेता हो सकता है। और कवि तो कोई भी हो सकता है, कोई प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या किसी बड़े पद पर हो या पुलिस हो या किसी भी विभाग में कोई भी व्यक्ति कुछ भी काम कर रहा हो तो कवि तो वो हो सकता है, कवि के लिए कोई उसकी बात नहीं है। तो यहाँ पर ऐसा ये दिया हुआ कि अब इस तरह सोच लीजिए कोई इंजीनियर है और वो राजनेता भी है, इंजीनियर के साथ साथ राजनेता भी है, हो सकता है कि किसी भी पार्टी से हो या हो सकता है इंजीनियरिंग के जो कर्मचारियों का संगठन होता है उसका राजनेता हो, और वही व्यक्ति पार्ट टाइम कविता भी करता हो रात में। तो यानी कि तीनों में ही तीनों गुण पाए गए हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा इमरती वाला विकल्प बी। जब सब में कुछ कुछ हो, कुछ कुछ गुण हो तो वो इमरती जैसा चित्र बनता है।
अगला प्रश्न है, एयरपोर्ट, रनवे और हैंगर, इसके सही संबंध को कौन दर्शाता है? तो हैंगर वाला प्रश्न तो पहले भी परीक्षा में पूछता रहा है, जहाँ पे जहाज को रखा जाता है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा बी। सबसे बाहर क्या होगा? तो एयरपोर्ट होगा, और भीतर दोनों में से किसी में किसी को अब रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, प्रतियोगी परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षा बैंकिंग कर्मचारी चयन संस्थान यानी आईबीपीएस और कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी। तो प्रतियोगी परीक्षाओं, प्रतियोगी परीक्षाएं एसएससी भी लेता है और आईबीपीएस भी लेता है, लेकिन एसएससी को आईबीपीएस नहीं कर सकते, आई और आईबीपीएस को एसएससी नहीं कर सकते। दोनों अलग अलग संस्था है, इसलिए दोनों एक दूसरे से दूर हैं। लेकिन ये है परीक्षा लेने वाली प्रतियोगी संस्थाएं ही हैं, इसलिए एक प्लेट में दो रसगुल्ला वाला चित्र बन जाएगा। अगला प्रश्न है, आंखें, दृष्टिपटल, आंख की पुतली। अब इसमें भी विज्ञान की जानकारी चाहिए। तो सबसे बाहर आंखें जो समानता दिखाई देती हैं, उसके भीतर दृष्टिपटल और दृष्टिपटल के भीतर आंख की पुतली होती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी। वीडियो को रोक के उत्तर देने का प्रयास करिए, कोई चीटिंग नहीं। पोशाक, साड़ी, शर्ट, जब आप खुद से उत्तर देने का प्रयास करेंगे उसके बाद उत्तर देखेंगे तभी आपको ये सारे प्रश्न सॉल्व करने का सही लाभ मिल पाएगा। तो पोशाक, पोशाक को किसी भी चीज़ को हम कह सकते हैं, जो भी हम धारण करते हैं शरीर पे, सब कुछ पोशाक है। तो इसमें हमारा आंसर हो जाना चाहिए बी। बाहर जो है वो पोशाक है और भीतर साड़ी है और एक शर्ट है। कोई साड़ी को शर्ट नहीं कह सकते, कोई शर्ट को साड़ी नहीं कह सकते, लेकिन दोनों के दोनों ये हैं पोशाक ही, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा बी। अब देखिए फिर विज्ञान से प्रश्न आ गया, जीव विज्ञान से त्वचा, कोशिका, मेलानिन। तो कोशिका आप जानते ही हैं, शरीर की सबसे छोटी इकाई है कोशिका, मेलानिन जिसके, जिससे शरीर का रंग निर्धारित होता है। तो इसमें आंसर हमारा हो जाता है बी, सबसे बाहर हो जाएगा, सबसे बाहर हो जाएगा त्वचा, सबसे बाहरी हमारी परत होती है त्वचा, जो शरीर को रोगों से बचाती है प्रथम दृष्टियान। और उसके बाद उसकी सबसे छोटी इकाई कोशिका, और कोशिका के भीतर ही पाए जाते हैं मेलानिन। तो बी हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और ट्रिकी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।